नमस्का जोहार आदा, क्लीन न्यूस संथाल प्रगना में आपका स्वागत है गारी मालिक ने गारी की पाचान की और थाना प्रभारी नमड कीश्च को गारी पूरी जनकारी दी आवश्यक परकरापूरी करने के बाद बाईक को पटना पुलिस को सुपुत कर दिये गया इसके बाद गारी मालिक और A.S.I. दोनों गारी लेकर पटना के लिए निकल गए वहीं फरार A.S.I. अखलाग खान की गिरपतारी के लिए दोनों धाना की पुलीस संयुक तुरूप से आगे की करवाई करेगी दस लाग का इनामी नकसली जोनल कमांडर सुधीर किस्कु गिरपतार नकसलीों के बिरुद दुमका में चलाय गया आपरेशन में पुलीस को बड़ी सफलता मिली है पाकूर स्पी अमर्जित बलिहार की हत्या में सामिल दस लाग का इनामी नकसली सुधीर कुमार गिरपतार हो गया है ताला ताके मारे जाने के बाद सुधीर किस्कु संथाल प्रगना में भागपा मावदी संगठन को जोनल कमांडर की हैसे से नकसली संगठन को लिट कर रहा था पुलीस ने सुधीर किस्कु की गिरपतारी की अभी पूश्टी नहीं किया नक्सलियों के बिर्ध दुमका में दुमका एवन गिरीडिक की पुलीश और एसेसवी के त्वारा सयुक्त रूप से आपरेशन चला जा रहा है धुमका जीला प्रसासन ने आसहाए बिर्ध एवन जरूरत मंदों की बिच कंबल का वित्रन किया जार्खन के दुमका जीला प्रसासन ने गरीब आसहाए बिर्ध लोगों के दुख दर्ध को दूर करने के लिए अब गाओं का रुक किया है उपायुक्त राजसुरी बी ने शनिवार को मसलिया प्रकंड छेत्र में रंगा पंचात का ब्रमन किया और गरीब आसहाएवन बिर्ध लोगों से मिलकर उनका हाल चाल जाना उन्होंने इलाके में संचालित विभिन कल्यानकारी योजनाओ का भी इंडेक्शन किया ब्रह्मन के दोरान उन्होंने मन्रेगा पत्दानमत्री अवासे और अन्य योजनाओं के तत कर्यानवित योजना को गुनवत्ता खुले कर अधिकारियों को कई निर्देश दिये गए खबर अब गोड़ा से सेलाइनियों को लुभाता पतरगामा के योगनी मंदीर हुआ धनसुखा पहाड नए साल के आगमन के पूर्व जसन मनाने प्रखंड मुख्याले इस तित मायोगनी मंदीर के आसपास की पहाडियों पर सेलाइनियों का डेरा लगता है इस मनोहर अस्थल की आकरसक चबी देखिने वो पिकनिक मनाने के लिए परतिवर सेक्डों की संख्या मिलोग यहाँ पहुंते हैं बतादे की मायोगनी मंदीर के दरबार में एक जनवरी की दिन बिहार बंगाल आधी अस्थानों से सेलानियों हाजाओ के संख्या में आकर मायोगनी मंदीर के बगल के कुंड में आसनाम कर मायोगनी की पुझा अर्चना करते हैं पेसेबर आपराधी ने की थी हाईवाचालक की हत्या जीले के महागामा थाना चेतरे के फिरोजपूर गाउनिवासी हाईवाचालक जहांगीर आलम की हत्या की गुत्ती सुलज गई है पुलीस ने इस चर्चित मामले में हत्या रोपी मुहमद इस्त्खार को गिरबतार कर जेल बेज दिया है गिरबतार पेसेवर अप्राधी मुहमद इस्तिखार ने अपनी गुनहा कबूल कर लिया है हत्या के पीछे सड़क के किनारे कीमती जमीन से जुड़ा विबाद मुख्य कारण बताया जा रहा है महगावाई SDPO केके सिंग ने इसकी पुष्ट की दुसकर्म मामले में पिडितों और बच्चों की अभिरक्षा जरूरी जीले में दुसकर्म सहीत महिला हिंसा की बरती घटनाओं की रोकताम को अब समाज को ने जनजरी से आगे आना होगा कानून सबों के लिए बराबर है दुसकर्म मामले में पिडितों और उनके बच्चों की अभिरक्षा जरूरी है हिंसा किसी भी अस्तर पर परदास नहीं की जा सकती है महला और किसोरियों के साथ योन हिंसा की रोक्थम में कानून अपना काम करे लेकिन इसके साथ ही सामाज को भी सजक्ता के साथ प्रितों के साथ खड़ा रहने की अवसकता है उक्तबाते जीला जजपर्थम शीपाल सिंग ने कही वे सनिवार को सहर के स्वामी विवेकानन अनांत आसरम में आयोजित गोश्टी में बतोर मुख्य अतिती बोल रहे थे ड्रीप एरिगेशन को किशानों को मिलेगा नभी फिजदी अनुदान पद्धान मंत्री किरिशी सिचाई योजना के तहट अब ड्रीप एरिगेशन सहिंतर अस्थापित करने के लिए किशानों को सरकार की और से नभी फिजदी अनुदान दिया जा रहा है ये योजना गत्वर्स के लिए शुरू है इसका अधिक लाब उठाकर किसान जल परबंदन में आनी वाली समस्याओं को दूर कर सकते हैं उक्त बाते सहुक्त किरिशी निदेशक अजय कुमार ने कही वे सनीवार को जिला मुख्यल इस्थित जिला किरिशी कारेल में आयोजित जिला अस्तरिय रभी कारेशाला को समोधित कर रहे थे खबार अब देवगर से एरपोर्ट को भावन पर दिखे बाबा नगरी की जलाग सनीवार को उपायुक्त मंजूनात भजंत्री ने देवगर आवाय अड़ा निर्मानकारे की समिक्चा की हावय अड़ा इस्तित पुरजेत भावन में बैठक के दोरन उन्होंने एरपोर्ट परिसर के बाहर लगे पेणों की कटाई जल्द पूरा करने को कहा इसके लिए हाई पावर केमेटी की सुकिर्टी लेकर आथोरेटी के अधिकारी एवन वन परमंडल के अधिकारी को समन में बना कर काम करने को कहा देवगहर से पूजाकर बोकारो सेक्टर चार लोट रहता परिवार सड़क हासे में पिता पुत्री और कार चालक की मौत तीन की हालत गंभीर पूर्वी टूंडी थाना अंतरगत गोविंदपूर सहेवगांज मुख्य मार्ग उकमा पंचायत अंतरगत चुनुटी मौर के समिप सडब दुरगटना में तीन लोगों की मौत हो गई मिर्तकों में 75 वर्षिय बसिष नरायन चोधरी उनकी पुत्री 42 वर्षिय राखी चोधरी और चालक मुकेश कुमार सामिल है कार में शवार परिवार के तिन सदस्य 49 वर्षिय अभीशे 36 वर्षिय कपील और 33 साल की नेत्री गमीर रूप से घायल हो गए जानकारी का अनुसर घायल मिर तक वसिष नरायन सिक के बेटी दमाद है बाबा मंदीर के सभी दवार साम तक खुले बाबा मंदीर परिसर के सभी दवार पूर्व की तरह सुभा से मंदीर का कपाट बंध होने के तक खुला रहने की मांग को लेकर सरिवार साम से पंडा धर्म रक्षिनी शबा के महामंतरी कार्तिक नाथ ठाकुर के नितित्त में दुकांदारों ने अनिस्चित कालिन धर्ना शुरू कर दिया, मंदीर के दर्वाजा पर यह धर्ना दिया जा रहा है इसमें मंदीर आसपास के सभी वेवस्वाईयों ने भी गेट बंद होने को लेकर विरोध में दर्वाजा के पहार पैट गए हैं खबर जामतरा से दो दिवसियर वुशू मार्शल आर्ट आर्थ मरक्षा परिसिक्चन शिविर का हुआ आयोजन जामतरा जीला वुशू एसोशेशन के तत्वधान में संथ अन्थोनी स्कूल में दो दिवसियर वुशू खेल हुआ आर्थ मरक्षा क्या कला कोसल परिसिक्चन शिविर का आयोजन क्या गया जीले में अपनी तरका या पहला आयोजन था जीले के साथ बच्चे इसे परिसिक्चन ले रहे हैं परिसिक्चन शिविर का सुभारव अनुमंडल पदादिकारी संजयपाने विशिष्ट अतिती जामतला जीला ओलंपिक संग के उपाध्यक्ष डीडी भंडारी जामतला जीला खेल मंच के सचीव दिपक दुबे इला फाउंडेशन के चेर्मेन डाक्टर पिके सर खेल जाम जामतला जीला भुसु एसेशन के सरक्षक डाक्टर अंचल बंडारी अध्यक्ष ठीके माजाली शामी थे एक महने में बैटरी चोरी की तीन घटनाय किसी में करवाई नहीं जामतला से देवहर वा दुमका तक बैटरी चोरों ने अपनी सक्रिता बढ़ा दिया इस महने में मोबाईल टावर से चोरी की तीन घटनाय हुई लेकिन किसी भी मामले में पुलिस करवाई नहीं कर सकी आपराधी एटेल, एटीसी, आधी नीजी कमपनियों के टावर को एक के बाद एक करके निशाना बना रहे हैं खबर पाकूर से प्रसांद के साथ 10 लाग का इनामी सुधिर भी पुलिस की गिरपता में ताबर तोर करवाई से नकसली सक्ते में पाकूर के ततकालिन एसपी अमरजीत बालियार की हत्या में सामिल मावधी लीडर सुधिर किसु को दबोचने में गिरिडी पुलिस को काम्याबी मिली सुधिर पर भी 10 लाग का इनाम है संथाल प्रगना में लाल सलाम का नारा लगाने वाला 10 लाग काइनामी परसांद मा जी वा उनकी पतनी प्रभात दी उप्व जया को भी पकड़ने में पुलिस काम्याब रही है परसांद एवन सुधिर की निसान दाई पर गिरिडी से एक सैतालिश एवन करबाईन की बरांदी हुई है 10-10 लाग रुपे के दो नामी नक्सलियों की गिरवतारी में नक्सली सकते में है सरकार की पहली वर्षगांद पर होंगे कई कारिकरम अपने कर्याले कक्ष में उपायोग पुल्दीव चोधरी ने सनिवार को राज्जी सरकार की पहली वर्षगांद पर 29 दिसमर को आयोजित होने वाले कारिकरम की त्यारी की समिक्चा की उपायोग दिने अकारियों को शौपे गए कारिया एवन अब तक की हुई त्यारी की जनकारी ली सराब बेचने वालों के खिलाप महिलाओं ने खोला मोर्चा गोपी नातपूर गाओं की महिलाओं ने सराब बेचने वालों के खिलाप मोर्चा खोल दिया है आक्रोशित महिलाओं ने इसकुल के समीब अवेत तरीके सराब बेचने वाले तपन राजवनसी को पकर कर घंटो बंदक बना रखा गाओं की महिला सांतवा मंडल चंदना मंडल सहित अन्य महिलाओं ने बाता कि उतकरमित उच्च विद्याले गोपी नातपूर के समीब बिगत कई महिनों से तपन राजवनसी अपने घर में अवेत डंग से सराब बेच रहा है हम रोज ऐसे ही नियूज लाते रहेंगे यदि आपने अभी तक किली नियूज को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो पहले फटा फट सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मीस ना हो